Hello students, I Dipendra welcome you all to Magnet Brains. Cengage book के थ्रू आपको iit-jee mains और एडवांस मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की तैयारी करवाई जा रही है स्टूडेंट्स, और हम पूरे तरीके से कॉम्प्रहेंसिव मैनर में से कर रहे हैं। हम अभी सेकंड चैप्टर आपकी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की बुक का, ये बुक एक्चुअली 5 पार्ट्स में डिवाइडेड है, coordinate, calculus, vectors in 3D, algebra and trigonometry. अभी हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का आपका third chapter pair of straight lines, straight lines का ही एक्सटेंशन है, इसे डिस्कस कर रहे हैं। और आज इस लेक्चर की हम शुरुआत कर रहे हैं, इस चैप्टर की एक्चुअली हम शुरुआत कर रहे हैं। और इस चैप्टर में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम बात करेंगे equation of pair of straight lines. मतलब क्या बात कर रहे हो सर, स्ट्रेट लाइन से आपका मन नहीं भरा था क्या, जो आपने equation of pair of straight lines बना दी, मतलब पेयर क्यों बनाया, मतलब ज़रूरत क्या थी और ऐसा क्यों किया, ये सारी बातें आज के लेक्चर में करेंगे। और ये बात याद रखिएगा कि ये पूरा कोर्स, ये पूरा मॉड्यूल, ये पूरा पैकेज आपको मिलता है एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको कोई सब्सक्रिप्शन नहीं खरीदना होता है, कोई हिडन कॉस्ट नहीं होती है, ट्रायल वर्जन या पेड वर्जन जैसा कोई कंसेप्ट नहीं है। किंडरगार्टन से 12th standard, अलग अलग बोर्ड्स, अलग अलग मीडियम्स और कई सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी हम आपको करवाते हैं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। बात करते हैं कि स्ट्रेट लाइन से पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस बनाने की क्या जरूरत पड़ी। एक सिंपल सा सिनेरियो, एक सिंपल सा एग्जांपल देके मैं आपको डाइजेस्ट करवाना चाह रहा हूँ ये बात, सुनिएगा ध्यान से। जैसे मान लो आपके पास स्ट्रेट लाइन है, आपके पास स्ट्रेट लाइन है जैसे 2x plus 3y minus 1, है ना, ये is equal to 0, ये एक स्ट्रेट लाइन है, है ना। और दूसरी स्ट्रेट लाइन थी let's say 3x minus 4y plus 2 is equal to 0। अब उनका ये कहना है कि सर अगर आप इनका प्रोडक्ट ले लें, अगर आप इनका प्रोडक्ट ले लें, प्रोडक्ट मतलब इसे और इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो देखो ये क्या करने जा रहे हो आप 2x को सब में मल्टीप्लाई कर दो, फिर 3y को कर दो, फिर -1 को कर दो। मतलब अगर ये थी आपकी लाइन L1 और ये थी आपकी लाइन L2, दो स्ट्रेट लाइंस अलग अलग, और इनका अगर मैं प्रोडक्ट ले लेता हूँ तो क्या करने जा रहा हूँ देखना, मैं बेसिकली ये कर रहा हूँ कि 2x plus 3y minus 1 और ये इक्वेशन क्या है सर, ये है 3x minus 4y plus 2। और अगर मैं इनका प्रोडक्ट करता हूँ, लेता हूँ अगर, ये I hope आपको दिख रही है फैक्टराइज्ड फॉर्म, है ना। अब अगर मैं इसे सिंप्लीफाई करता हूँ तो यहाँ से क्या निकल कर आया देखो, 2x into 3x कितना, 6x square, कोई दिक्कत तो नहीं। सर 3y into 3x ये हो जाएगा 3 into 3 9xy, बहुत बढ़िया सर। फिर मैं लिखता हूँ -1 इंटू 3x तो ये हो जाता है -3x। अब क्या करेंगे सुनिएगा, अब ये सारी टर्म्स को मैं -4y से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो -4y into 2x तो ये हो जाएगा -8xy, कोई दिक्कत तो नहीं। 3y into -4y, so 4 into 3 12, तो ये -12y square, बहुत बढ़िया। फिर क्या sir, -4y into -1 that's +4y, बहुत बढ़िया। अब क्या करना है सर, 2 से भी मल्टीप्लाई कर लेते हैं, मतलब सॉरी मैंने क्या किया अभी इन तीनों को -4y से मल्टीप्लाई किया, I hope आपको समझ आ रहा है। अब इन्हीं तीनों को मैं 2 से मल्टीप्लाई करूंगा, तो 2 इंटू 2 कितना sir, 2 into 2 4x, 2 into 3 6y और 2 into 1 minus 2। अब चाहें तो आप इसे थोड़ा सिंप्लीफाई करिए, चाहें क्या करना ही चाहिए। तो क्या करेंगे सर, ध्यान से देखो, x² वाली टर्म तो एक ही है और y² वाली टर्म भी एक ही है, तो मैं लिख लेता हूँ 6x² minus 12y²। तो यहाँ पर लिखा 6x² minus 12y²। सुनते जाइएगा, बहुत काम की बात निकल कर आने वाली। अगर मैं बात करूँ सर आपसे xy वाली टर्म्स की, तो 9xy minus 8xy, तो ये बचेगा आपका सीधा सीधा प्लस xy। और क्या, सुनते जाइएगा ध्यान से। और अगर काम की बातों पर बात की जाए तो देखो ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा है -3x plus 4x, तो ये कितना बचा, ये बचा प्लस x, ये कितना बचा प्लस x। और क्या स्टूडेंट्स, और काम की बात पर आते हैं तो देखो यहाँ पर जल्दी से, ये है 6y और ये है 4y, तो 6 प्लस 4 कितना हो जाता है सर, ये हो जाता है 10y। बहुत बढ़िया। और क्या सर, और बच रहा है मेरे पास क्या, -2, तो मैंने यहाँ पर लिखा -2 is equal to 0। इन सारी चीज़ों को ध्यान से देखो, इन सारी चीज़ों को थोड़ा ध्यान से ऑब्जर्व करो स्टूडेंट्स, आपको काफ़ी सारी चीज़ें नजर आएंगी। कुछ कॉमन लेने का तो स्कोप नहीं दिख रहा है, बट देखो मैं कहता हूँ सर अगर मैं इसे किसी और तरीके से लिखना चाहूँ तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या, ax² है ना, plus let's say by² है ना, प्लस let's say मैं इसे c लिख देता हूँ। सर इसे c क्यों लिख रहे हो, इसे c क्यों नहीं लिख रहे हो, बस मेरा मन है, एक कन्वेंशन है, एक ट्रेडिशन है, एक परंपरा है, एक प्रथा है जो चली आ रही है, तो हम उसी को चला लेते हैं, है ना। मतलब उससे ना सारे फॉर्मूले वैसे ही बने हुए, तो मुझे आपको समझाने में आसानी रहेगी। हर एक फॉर्मूले में ना हम हमारे हिसाब से अगर चीज़ें कर लेंगे तो हर एक फॉर्मूला हमें उस अकॉर्डिंग कस्टमाइज करना होगा। तो एक बस कन्वेंशन है कि सर इस पर इसको ऐसा लिख लेते हैं, उसको ऐसा लिख लेते हैं, ताकि बस ये कन्वेंशन है जो चला रहा है, इसलिए मैं आपको ये चीज़ें ऐसे बता रहा हूँ, है ना। तो यहाँ पर आप क्या लिखते हो, इससे आप लिखते हो 2hxy, यहाँ पर ऑफकोर्स 2h की वैल्यू कितनी है 1। I hope आप बात डाइजेस्ट कर पा रहे हो, है ना। यहाँ पर आप लिख लेते हो 2gx और यहाँ पर आप लिख लेते हो 2fy is equal to 0। और अगर आप चीज़ें कंपेयर करो तो देखो क्या दिख रहा है, ये आपका हो जाता है a, ये आपका हो जाता है b, है ना। यहाँ पर 1 है यानी वो हो जाता है 2h, यहाँ पर 1 है वो हो जाता है 2g, यहाँ पर 10 है जो कि हो जाता है 2f और ये -2 क्या हो जाता है c। इस तरीके से आप इसे इक्वेशन को क्रिएट करते हो। अब ये बेसिकली जो इक्वेशन है ना, this is called the pair of straight lines, this is called the pair of straight lines. अब सर ये क्यों बनाया, इसकी क्या जरूरत पड़ी? टेक्निकली काम सिर्फ इसका इतना सा है कि दो अलग अलग इक्वेशंस लिखने के बजाय, मान लो दो अलग अलग स्ट्रेट लाइंस थी, दो अलग अलग स्ट्रेट लाइंस थी, तो उन दोनों स्ट्रेट लाइंस की अलग अलग इक्वेशंस लिखने के बजाय मैंने इन दोनों स्ट्रेट लाइंस को एक कंबाइंड, एक क्लब, एक सिंगल मैनर में इस अलोन सिंगल स्ट्रेट लाइन से रिप्रेजेंट किया। क्या ये फैक्ट आपको समझ आया? सर ऐसा किया तो किया, लेकिन इनसे सबसे निष्कर्ष क्या निकल कर रहा है उस बारे में बात करते हैं। पर जो अभी हमने डिस्कस किया इसे एक बार रिकॉल कर लेते हैं। एक मान लो लाइन है आपकी L1, algebraically मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। एक लाइन है L2 जिसे आप a2x plus b2y plus c2 कहेंगे। तो उनकी जॉइंट इक्वेशन, उनकी कंबाइंड, उनकी क्लब्ड, उनकी मर्ज्ड जो इक्वेशन होगी वो होगी कि सर पहली लाइन और दूसरी लाइन का प्रोडक्ट लेकर आप जीरो लिख दें। क्या आपको बात समझ आई? तो इन दोनों लाइंस की एक क्लब्ड इक्वेशन है, ये दोनों लाइन की क्लब्ड इक्वेशन है। L1 और L2 को अगर एक सिंगल इक्वेशन से रिप्रेजेंट करना चाहूँ तो मैं ऐसे कर सकता हूँ, है ना। तो सर जब आप इसे सॉल्व करना चाहेंगे तो आपको सॉल्व करके ये इक्वेशन कुछ ऐसी मिलेगी, जैसा हमने किया वैसे ही ऐसा कुछ। अब आप इस बात को याद रखिएगा, If combined equation of two straight lines or equation of pair of straight lines is this, then this equation can be reduced to do something like this. क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? जैसे मैं इसी को लिख के बताता हूँ, 6x² plus 5xy minus 4y square। ये क्या लिख रहा है, 6x² minus कितना, plus 5xy minus 4y square। Please इस बात को समझिएगा, ये है 6x² plus 5x minus 4y square, है ना। अब सुनना, मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि जरा सोच के देखो, सोच के देखना। मैं बस इसे आपको कहना चाह रहा हूँ कि इसे क्वाड्रेटिक की तरह ट्रीट करो। क्वाड्रेटिक की तरह कैसे ट्रीट कर सकते हैं सर? यहाँ पे तो x² भी है y² भी, तो बिल्कुल मान लो एक कोई टर्म कांस्टेंट है, एक कोई टर्म कांस्टेंट है, है ना। मैं मान लेता हूँ y जो है वो कांस्टेंट है, बस आपको समझाने के लिए ऐसा कर रहा हूँ, है ना। तो मान लेता हूँ ये x में क्वाड्रेटिक है, आप समझ पा रहे हो, ये x में क्वाड्रेटिक है, तो जैसे a x² लिखा हुआ है, ये लिखा है b x, आप समझ पा रहे हो जो मैं कहना चाह रहा हूँ, और ये लिखा है let's say c। क्या ये बात आपको डाइजेस्ट हो रही है? अब आपको ये चाहिए सर, आपको ये चाहिए, सुनिएगा ध्यान से, कि आप इस मिडिल टर्म को इस तरीके से स्प्लिट करें ताकि ऑफ कोर्स उनका सम तो 5xy ही आए, लेकिन उनका प्रोडक्ट -4 × 6 यानी 24y square आ जाए। कर सकते हैं, सुनिएगा ध्यान से। 5 को स्प्लिट करना है तो 5 को स्प्लिट करने का तरीका इस तरीके से ताकि उनका प्रोडक्ट कितना आ जाए 24, I think 8 और 3 शायद बात बन जाएगी। सुनिएगा ध्यान से, मैं कैसे कर रहा हूँ, क्वाड्रेटिक वाला ही तरीका है, 6x² है ना, plus 8xy minus 3xy minus 4y square. आप समझिएगा ये वही क्वाड्रेटिक वाली ही टेक्निक है जो हम यहाँ पर यूज करेंगे। सुनिएगा ध्यान से सर, इससे क्या हो रहा है बात समझो स्टूडेंट्स। देखो ये है 6x², ये बन जा रहा है 5xy और ये वही है, है ना। लेकिन इससे हुआ क्या समझना सर, यहाँ से और यहाँ से कुछ कॉमन ले सकता हूँ क्या? मेरे ख्याल से सर अगर आप 2x common लोगे तो बात बन जाएगी। तो 2x common लिया है ना, 2x common लिया हुआ है मैंने, सुनिएगा ध्यान से, 2x common लिया तो ये क्या बच जाएगा सर, ये बचेगा 3x। यहाँ से कॉमन लिया तो क्या बचेगा, ये बचेगा 4y। आपको बात समझ आ रही है? और यहाँ से मैंने क्या कॉमन ले रखा है 2x। अगर आपको कंफ्यूजन होती है तो मैं लिख देता हूँ 2x। Sir यहाँ भी 3x plus 4y बनाना है तो मैं एक काम कर सकता हूँ क्या, यहाँ से मैं माइनस वाई कॉमन ले लूँ तो देखो क्या बचेगा सर, यहाँ पे बचेगा 3x और यहाँ पर बचेगा 4y। कोई दिक्कत तो नहीं है मेरे ख्याल से, तो आपको नहीं होनी चाहिए। अब क्या करने वाले हो सर, मेरा कहना है देखो भाई 3x plus 4y दोनों जगह कॉमन दिख रहा है, तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे सर 3x plus 4y यहाँ से भी कॉमन ले लिया और जो दूसरा फैक्टर बन जाएगा वो क्या बनेगा 2x minus y। यही बात वो कन्वर्सली लिखना चाह रहा था कि सर अगर आपके पास ऐसा कुछ है, अगर आपके पास पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन दे दी जाए तो उससे आप फैक्टराइज करके दो अलग अलग स्ट्रेट लाइंस की आइसोलेटेड इक्वेशंस में भी कन्वर्ट कर सकते हो। ऑफकोर्स यहाँ से आप क्या लिख दोगे, यहाँ से आप लिख दोगे कि सर दो स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशन मिल गई है, पहली स्ट्रेट लाइन क्या है 3x plus 4y is equal to 0 और दूसरी स्ट्रेट लाइन क्या है, तो दूसरी स्ट्रेट लाइन है 2x minus y is equal to 0। तो ये वो दो स्ट्रेट लाइंस की आपको इक्वेशंस मिल गई हैं। क्या ये बात आपको समझ आई बिना किसी तकलीफ के? बस यहीं पर यही बात आपको समझाने की, कहने की कोशिश हो रही है। मतलब ऑफकोर्स दो स्ट्रेट लाइन से आप पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन बना सकते हो, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन से दो अलग अलग स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशन ढूंढी जा सकती है इस तरीके से।
कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कहीं से कहीं तक कोई डाउट? I hope ये बात आपको समझ आ रही है। अच्छा, इन सारी बातों के साथ एक और बात सुनिएगा। In order to find the combined equation of two lines, make the RHS of each equation of straight line equal to 0 and then multiply the two equations। यही हम करना चाह रहे हैं। जैसे कि अगर मुझसे कोई कहता है कि सर 2x plus 3y is equals to 5 लिखा हुआ है और यहाँ पे कोई लिख देता है जैसे 3x minus 2y is equal to -6, तो आप पहले तो क्या करो, इस 5 को उठा के इधर ले आओ, तो इस 5 को उठा के यहाँ लाए तो क्या हो जाएगा -5 is equal to 0, -6 को उठा के इधर ले आओ तो -6 को उठा के इधर लाए तो हो जाएगा +6 is equal to 0। अब आप कुछ मत करो, इनके LHS और उनके RHS को मल्टीप्लाई कर दो और जैसे ही ये करोगे तो क्या बन जाएगी, joint equation of pair of straight lines, मतलब दो अलग अलग स्ट्रेट लाइंस की कंबाइंड, क्लब्ड, मर्ज्ड इक्वेशन। बहुत डिफिकल्ट तो नहीं हो रहा है स्टूडेंट्स ये कॉन्सेप्ट, ये अच्छे से आसानी से इंटरेस्टिंग मैनर में समझ आ रहा है या नहीं? I hope चीज़ें डाइजेस्ट हो रही हैं। अब क्या करना है सर, अब आते हैं काम की बात पर। मैं एक एग्जाम्पल से, एक क्वेश्चन से आपको डाइजेस्ट करवाना चाह रहा हूँ कि देखो एक कंसेप्ट क्या है, देखो पढ़ो क्या लिखा है। वो कह रहा है आपसे कि सर पैरेलल लाइंस के बीच में डिस्टेंस निकालिए। सर क्या बात कर रहे हो, तो एक ही इक्वेशन है, इसमें दो पैरेलल लाइंस कैसे आ गई? आ गई हैं, आप जरा ध्यान से देखिए, दो पैरेलल लाइंस की ये कंबाइंड या जॉइंट इक्वेशन है। तो वापस या तो फैक्टराइज कर लीजिए या फिर कुछ सोचिए। सर फैक्टराइज करने में अक्सर हमने देखा था जब हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व किया करते थे तो हर बार वो स्प्लिटिंग the middle term काम नहीं करते थे, मतलब एक्चुअली स्प्लिट की जा सकती है पर वो उतने अच्छे नंबर्स हमको दिखते नहीं थे सिंपल से। तो क्या करना चाहिए, तो फिर सीधा सीधा तरीका होता था श्रीधर आचार्य मेथड। क्या आपको याद है हमने कुछ ऐसा पढ़ा है सर कि अगर आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है ax square plus b x plus c is equal to 0, और अगर वो मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं कर पा रहे हैं या कोई नंबर दिमाग में नहीं आ रहा है क्योंकि हम फटाफट चीज़ें करना चाहते हैं, तो हम कहते थे कि सर आप तो ऐसे निकालो, आपके दो रूट्स होते थे ना अल्फा बीटा, तो आप उसको लिखते थे minus b plus minus under root over b square minus 4ac upon of course कितना 2a, और इस तरीके से आप चीज़ें निकाला करते थे। याद आ रहा है क्या? I hope ये बात आपको याद आ रही है। तो यहाँ से अगर मैं चीज़ें सोचना चाहूँ, यहाँ से अगर मैं सेम चीज़ें सोचना चाहूँ तो क्या यहाँ पर भी बात की जा सकती है? सुनिएगा ध्यान से, आपको यहाँ पर पहले तो ढूंढनी है दो स्ट्रेट लाइंस। अब दो स्ट्रेट लाइन ढूंढने का मेरा क्या नोशन है, सुनिएगा ध्यान से। मैं कहता हूँ सर क्या इसे मैं x में या y में क्वाड्रेटिक बना सकता हूँ? सुनिएगा कैसे बनाएंगे। x² तो एज it is रखा, x² as it is है ना। फिर मैं x वाली टर्म ढूंढता हूँ, तो देखो x वाली टर्म्स कौन कौन सी हैं, 4x और 3x है ना, ये वाली टर्म है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ, सुनिएगा ध्यान से, मैं इसे लिखता हूँ 4y plus 3 times x। किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत यहाँ तक? फिर जो बच जा रहा है वो पूरी कांस्टेंट टर्म है मेरे लिए, वो क्या होगी स्टूडेंट्स ध्यान से देखना, ये होगी 4y square है ना plus 6y minus 4 is equal to 0। एक तरीका तो ये होगा, one of the ways would be this, एक तरीका ये होगा, बिल्कुल ये एक तरीका है। क्या इसके अलावा भी कोई और तरीका है? है। पहले तो ये वाला तरीका समझ आया। अब देखो ये दिख रहा है मुझे किसमें क्वाड्रेटिक बन गई है सर, ये x में क्वाड्रेटिक बन गई। अब देखो ये x square plus something into x plus the constant term. Sir यहाँ तो मुझे y दिख रहा है, तो y का भी मैं मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए कांस्टेंट। तो देखो ये क्वाड्रेटिक है x में, x square plus something into x plus something, तो ये पूरा क्या है, इसमें x नहीं है, तो ये क्या हो गया कांस्टेंट। आपको बातें समझ आ रही हैं क्या? आपको यहाँ तक कोई भी कंफ्यूजन या डाउट है क्या? I think अभी तक तो नहीं है, I think अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करेंगे इस बारे में बात करते हैं, सुनिएगा ध्यान से। श्रीधराचार्य मेथड सर कैसे लगाएंगे? Minus b plus minus under root over b square minus 4ac upon 2a। वहां से आप x और y में लीनियर इक्वेशंस निकाल सकते हो, एक बार प्लस साइन लेकर एक बार माइनस साइन लेकर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। पर कभी कभी कई बार आप इंट्यूशन से भी कुछ कुछ सोच पाओगे। I repeat my statement, कभी कभी कई बार आप इंट्यूशन से भी कुछ कुछ सोच पाओगे। यहाँ पे कैसे सोचना है मैं बता दे रहा हूँ, बस ये तरीका ये कहता है स्टूडेंट्स कि जो आप x की वैल्यू यहाँ से लिखोगे वो क्या होगी, माइनस बी, माइनस बी मतलब minus of 4y plus 3, I hope आप समझ पा रहे हो, plus minus under root over b square यानी कितना 4y plus 3 square minus 4ac, so a तो 1 है और 4 इंटू this, तो 4 इंटू कितना दिस, ये कितना है, ये है 4y square plus 6y minus 4, ये आपका हो गया b square minus 4ac upon में ऑफकोर्स कितना 2a, और 2a का मतलब क्या, a है 1 तो ये हो जाएगा 2। अब आप एक बार प्लस साइन ले लीजिए, एक बार माइनस साइन ले लीजिए, आपकी दोनों स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशन मिल जाएगी। एंड ऑफकोर्स यहाँ से भी सिंप्लीफाई करके आप कुछ कुछ निकाल के अंडर रूट सब हट जाना है, चीज़ें बहुत सिंपल सी, दो लीनियर इक्वेशंस आपको मिलेंगी, दो सीधी सीधी सॉर्टेड सी लीनियर इक्वेशंस आपको मिलेंगी। पर मेरा कहना है सर थोड़ा सा तो कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा है, थोड़ा बहुत अच्छा नहीं लग रहा है, तो क्या कोई और तरीका भी है? है, ध्यान से सुनिएगा इसी काम को कहने का। क्या है इक्वेशन, पहले वो सुन लेते हैं। सर इक्वेशन थी x square plus 4xy, x square plus 4xy plus 4y square plus 3x plus 6y minus 4 is equal to 0। ये क्या है, x square plus 4xy plus 4y square plus 3x plus 6y minus 4 is equal to 0। अब सुनिएगा काम की बात को बहुत ध्यान से, ऐसे ऑब्जर्व करो स्टूडेंट्स कि क्या मैं इसमें कुछ देख पा रहा हूं। सुनना कैसे, ये तो लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर है ना, इस पर मैं बात करता हूं आपसे, पर क्या मैं इसे 2y का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, और इसे अगर मैं आपसे कहूँ तो 2 इंटू एक्स इंटू 2y लिख सकता हूँ क्या? आपको कुछ दिखा जो कहना चाह रहा हूँ? अच्छा सर ये तो बात समझ आई, और यहाँ पे आप क्या कहना चाह रहे हो, अगर मैं यहाँ से 3 कॉमन ले लूँ तो क्या ये मुझे x plus x plus 2y दिख रहा है। I hope आपको बातें समझ आ रही हैं। अब जो मैं कहना चाह रहा हूँ ये भी वही तरीका है, बट थोड़ा सा घुमा फिरा के थोड़ा और आसान शायद, क्यों समझना बात को। A square plus b square plus 2ab, तो ये हो जाएगा a plus B का होल स्क्वायर, है ना। फिर ये क्या लिखा है, ये लिखा है 3 टाइम्स x plus 2y। ऐसा थोड़ा इंट्यूशन से सोचना पड़ेगा स्टूडेंट्स। -4 is equal to 0। आप थोड़ी देर के लिए आप चाहें तो यहीं से सॉल्व कर सकते हो, बट मैं कह रहा हूँ अगर आपको दिक्कत आती है चीज़ें समझने में तो आप मान लो थोड़ी देर के लिए कि सर x plus 2y जो है ना, x plus 2 जो y है उसे मैं थोड़ी देर के मान लेता हूँ k, इसे मैं मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए k, तो उससे क्या होगा, सुनना ध्यान से, ये क्या बन जाएगा सर, ये बनेगा k square plus, देखो ना x plus 2y को k माना तो k square plus of course कितना 3k, और 3k के साथ क्या -4, 3k के साथ क्या स्टूडेंट्स -4, तो यह आ जाता है -4 is equal to 0। क्या यहाँ से क्वाड्रेटिक सॉल्व की जा सकती है सर? अगर क्वाड्रेटिक सॉल्व करना आप चाह रहे हो तो सम चाहिए 3, प्रोडक्ट चाहिए -4, -3 -1 काम करेगा क्या? करेगा, है ना। श्रीधर आचार्य भी लगा सकते हो, पर मैं कह रहा हूँ ऐसे कर लो, -3 -1 कैसे काम करेगा, -4 प्लस 1 करेगा, नहीं +4 -1 करेगा, है ना। तो +4k minus k -4 is equal to 0। आपको समझ आ रहा है ना, बस मैंने थोड़ा सा गलत सोच लिया था वो, I hope आपको अब समझ आ रहा है। तो यहाँ से जब आप k common लोगे तो हो जाएगा सर k plus 4, यहाँ से आप -1 कॉमन लोगे तो ये हो जाएगा k minus 1। क्या आपको बात समझ आ रही है? तो k की दो वैल्यूज आ रही हैं सर, k की एक वैल्यू तो आ रही है 1 और k की एक वैल्यू आ रही है -4। लेकिन एक मिनट सर, एक मिनट, k तो क्या था x plus 2y, k तो क्या था सर x plus 2y, तो ये वैल्यू क्या आ रही है x plus 2y is equal to 1। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? और k की ये वैल्यू कितनी आ रही है -4, तो क्या मैं लिख सकता हूँ x plus 2y plus 4 is equal to 0। मैंने 4 को इधर ले आया और 1 को इधर ले आया। किसी भी स्टूडेंट को इस बात से कोई आपत्ति? अब आप जरा देखो, ये वहीं से फैक्टराइज करके हमने बनाई है, ये उसी इक्वेशन को फैक्टराइज करके बनाई। या तो आप चाहते तो ऐसे लिख लेते, जो कि मुझे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा था, तो मैंने थोड़ी सी इंट्यूशन बेस्ड अप्रोच यूज की, एंड I hope ये भी अप्रोच आपको समझ आई। अब टेक्निकली ये क्वेश्चन इतना आसान है कि सर ये और ये आपकी स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशंस हैं। अब अगर इन दोनों स्ट्रेट लाइंस के बीच की मुझे डिस्टेंस निकालनी है तो सर ये लाइंस पैरेलल हैं। आप समझो बात को, सर ये लाइंस पैरेलल क्यों हैं? आपको याद होगा हमने स्ट्रेट लाइंस में बहुत डिटेल में डिस्कशन किया है कि ये देखो एक्स और वाई के कोफिशिएंट 1 and 2, यहाँ भी देखो एक्स एंड वाई के कोफिशिएंट 1 and 2। तो क्लियरली सर ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस को रिप्रेजेंट करे ना करे, पर अभी फिलहाल जो सबसे ज़रूरी बात दिख रही है कि ये पेयर ऑफ पैरेलल लाइंस तो है ही, क्योंकि यहाँ भी एक्स और वाई के वही कोफिशिएंट है, यहाँ भी एक्स और वाई के वही कोफिशिएंट, तो दो पैरेलल लाइंस हैं ये। और दो पैरेलल लाइंस के बीच के डिस्टेंस का फॉर्मूला याद करो स्टूडेंट्स, हमने सीखा है। अगर एक इक्वेशन है a1x है ना plus let's say b1y plus c1 is equal to 0। और दूसरी लाइन अगर पैरेलल है तो उसके भी x के कोएफिशिएंट क्या होते हैं, a1x plus b1y, लेकिन x का कोएफिशिएंट के अलावा कांस्टेंट टर्म बदल जाती है। तो आप कहते हो सर इन दोनों पैरेलल लाइंस के बीच के डिस्टेंस, अगर ये लाइन थी L1 और ये लाइन है L2, तो इनके बीच की डिस्टेंस क्या होती है स्टूडेंट्स, वो कहते हो आप मॉड ऑफ, है ना, c1 minus c2 upon of course under root over क्या, अंडर रूट ओवर x और y के कोएफिशिएंट्स के स्क्वायर्स का सम। ये होती है distance between two parallel lines. और यही फॉर्मूला अगर मैं यहाँ अप्लाई करना चाहूँ तो क्या कहूँगा स्टूडेंट्स, सीधी सीधी सी बात होगी सर, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। सुनिएगा, -1 -4 that's -5 divided by under root over what, 1 square plus 2 square, 1 square 1, 2 square 4, so 1 plus 4 5, तो कितना हो जाएगा अंडर रूट 5। बस एक ही परेशानी है सर, क्या मुझे बस ये इंश्योर करना है कि -5 का जब मॉड लेंगे तो +5, 5 को √5 से डिवाइड किया तो कितना बचेगा अंडर रूट 5। तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर आप मार्क करेंगे, इस क्वेश्चन का आप आंसर मार्क करेंगे क्या, अंडर रूट 5। क्या आप सभी को एक क्वेश्चन इसका सिंपल सा सॉर्टेड सा डायरेक्ट सा एक्सप्लेनेशन समझ आया? किसी भी स्टेप में कोई डाउट स्टूडेंट्स, कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन है तो पूछो, I will re explain that part. I hope बहुत सिंपल से मैनर में चीज़ें क्लियर हैं और आपको pair of straight lines as a concept अब डाइजेस्ट हो रहा है कि चीज़ें कैसे रिप्रेजेंट की जाएंगी, उस पर क्वेश्चंस कैसे बनेंगे और उनको कैसे सोचना होगा या उन्हें स्प्लिट करके फैक्टराइज करके कैसे सोचना है। बहुत कंफ्यूजिंग तो नहीं हो रहा है स्टूडेंट्स, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड सा तो नहीं लग रहा है? I understand थोड़ा सा एक नई चीज़ है बट मज़ेदार है और कुछ नया है, तो बेहतरीन सी चीज़ें सीखने में वक्त तो लगता है, थोड़ी मुश्किल भी होती हैं, but gradually you will actually start enjoying them, क्योंकि अगर चैलेंजेस ना हो तो चीज़ें अननेसेसरीली कॉम्प्लिकेट हो जाएंगी और चैलेंजेस हों तभी तो मज़ा आएगा। मतलब चैलेंजेस नहीं है तो बहुत बहुत ही मुंडेन हो जाएंगी ना चीज़ें, बहुत ही बोरिंग, बहुत ही मोनोटोनस हो जाएंगी। तो चीज़ें चैलेंजेस के साथ ही अच्छी लगती हैं। एक रास्ता ख़त्म करके हमें थोड़े से मिर्च मसाले तो डालने पड़ेंगे ना, तो अच्छे क्वेश्चंस लाएंगे हम। जेईई एडवांस तक अगर आपको सपने देखने हैं, अगर आपकी महत्वाकांक्षाएं हैं कि आप ऐसी एग्जाम, प्रेस्टीजियस एग्जाम क्रैक करें, तो आपको अच्छी चीज़ों से डील करना होगा और ये उन्हीं में से चुनिंदा एक कंसेप्ट है जिस पर क्वेश्चंस आते हैं। I hope यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। तो ये आपका पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस का आज बेसिक इंट्रोडक्शन था, जिसमें हमने एक अच्छी डिस्कशन की और हमने समझा कि पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन कैसे बनती है या पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन से स्ट्रेट लाइन कैसे ढूंढी जाती है, उनसे कैसे चीज़ें सोची जाती हैं और उनके बारे में कैसे अलग अलग चीज़ें फिगर आउट की जाती है। थोड़ा बहुत एक सुपरफिशियल ओवरव्यू डिस्कशन किया। नेक्स्ट लेक्चर में और कंटिन्यू करेंगे इस डिस्कशन को कि चीज़ें कैसे बनती है और क्या क्या बन सकता है, कैसे इक्वेशन बनती है, क्यों बनती है और क्या क्या रिजल्ट्स उस पर हो सकते हैं, कि कब वो रिप्रेजेंट करेगा पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को, उसमें से और क्या क्या डिडक्शंस निकाले जा सकते हैं, इसका क्या मतलब होता है, और कई सारी बहुत काम की बातें कि वो इंटरसेक्ट कर रही हैं तो कहाँ कर रही हैं, कैसे निकालेंगे, बहुत मज़ेदार सी बातें है। सब वही जो पढ़ते आ रहे हैं, उसी कड़ी का अगला एक्सटेंशन है।
और ये सब कुछ आपको कहाँ ले जाने वाला है, ये आपकी iit-jee mains और एडवांस की मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की तैयारी करवा रहे हैं हम सिंगेज बुक के थ्रू, जिसमें पांचों parts coordinate geometry, calculus, vectors in 3D, algebra और ऑफकोर्स ट्रिग्नोमेट्री, हर एक चीज़ हम डिटेल में करने वाले हैं। पूरी कॉम्प्रहेंसिव डिटेल्ड थरो तैयारी करवा रहे हैं, हर एक कंसेप्ट को आपको सिखाया जा रहा है, न्यूमेरिकल्स इलस्ट्रेशंस रखे जा रहे हैं और आपको ऑफकोर्स कई सारे एक्सरसाइज बेस्ड क्वेश्चंस करवाए जा रहे हैं जो उस बुक में दिए गए हैं। और अंत में हर चैप्टर के आपको पास्ट ईयर्स के जेईई एडवांस के क्वेश्चंस भी हम करवा रहे हैं। तो एक बेहतरीन सी अंडरस्टैंडिंग आप में डेवलप करवाने का मोटिव है और ये सब कुछ है फ्री ऑफ कॉस्ट। आपसे कोई चार्जेस नहीं लिए जाते हैं, कोई हिडन कॉस्ट नहीं होती, कोई सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल आपको नहीं खरीदना होता है। ऐसा कहीं नहीं होता है कि आपसे हम कहें कि आप भाई कोई ट्रायल वर्जन लीजिए फिर कोई पेड वर्जन शुरू हो जाता है। पूरा कोर्स हमारा, पूरा पैकेज, पूरा मॉड्यूल किंडरगार्टन से 12th standard तक अलग अलग बोर्ड्स, अलग अलग मीडियम्स और कई सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी हम आपको करवाते हैं। और इसी के साथ साथ स्टूडेंट्स, आप हमारी ई बुक और PDF के लिए भी हमारी टीम से कंटैक्ट कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिखाई देगा जिसके थ्रू आप हमारी टीम से इनको लेकर भी कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। और क्या सर, कोई परेशानी हो तो कमेंट में लिख दीजिएगा, अगर रेलेवेंट होगा तो हम ज़रूर रिस्पॉन्ड करेंगे। एक और ज़रूरी बात स्टूडेंट्स, इन वीडियो से अगर आपकी हेल्प हो रही है और काफ़ी इंटरेस्टिंग मैनर में आप काफ़ी सारी चीज़ें सीख रहे हो तो इन्हें लाइक करते रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने से कोई अपडेट मिस नहीं होगा। और चैनल पर ये जो हमारा प्लेलिस्ट है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, प्लेलिस्ट का लिंक दिखाई देगा, Cengage mathematics for IIT JEE mains and advance, click करिए, प्लस बटन दबा के वो प्लेलिस्ट अपने अकाउंट में सेव कर लीजिए, ताकि आपसे कभी ये वीडियो मिस ना हो, ताकि आप कभी भी अपडेटेड ना रहें और आपका बैकलॉग अननेसेसरीली क्रिएट ना हो। और सबसे ज़रूरी बात स्टूडेंट्स, हम चाहेंगे कि आप इस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें, ताकि हर एक शख्स जो एक फ्री एजुकेशन अचीव करना चाहता है उसे ये मिले और आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक इन वीडियोस को पहुंचाएं। विद that students, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। ख्याल रखिए अपना। We are calling it a day. Thank you so much.